गाजीपुर बॉर्डर पर किसान मोर्चा के नेताओं ने एक सुर में केंद्र सरकार से तीनों कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग दोहराई है। मंच से चौदह फरवरी को देश भर में कैंडल मार्च निकालेंगे तो वहीं सोलह को सर छोटू राम का जयंती पर समारोह मनाने और 18 फरवरी को दोपहर 12 बजे से 4 बजे तक रेल रोकने का ऐलान किया गया है। उन्होंने कहा कि यह आंदोलन जीविका बचाने की लड़ाई है। कृषि कानून को रद्द करवाने के लिए वह आखिरी सांस तक संघर्ष करते रहेंगे। नए कृषि कानूनों के विरोध में किसान यहां आंदोलन रथ को विस्तार देने की रणनीति में जुट गई है और वहीं संयुक्त मोर्चा किसान के दिल्ली हिंसा और किसान और दर्ज मुकदमों की उच्च स्तरीय न्यायिक जांच की मांग की गई है। मोर्चा का कहना है कि किसानों के खिलाफ झूठे मुकदमे दर्ज किए गए हैं। आपको बता दें कि दो महीने से ज्यादा का समय व्यतीत हो चुका है और किसान लगातार सिंघू बॉर्डर पर प्रदर्शन कर रहे हैं और आज सभी किसान मिलकर कैंडल मार्च निकालेंगे। तो वहीं पर कृषि कानून का लगातार विरोध किया जा रहा है। अपने आंदोलन को और तेज करने के लिए यह हुंकार भरी जा रही है। तो आज सभी किसान कैंडल मार्च निकालेंगे और साथ ही साथ सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया जाएगा। लगभग 80 दिन हो चुके हैं किसान डटे हुए हैं बॉर्डर पर और कृषि कानून का विरोध कर रही हैं। तो वहीं पर अब अपने आंदोलन की बात को तेज करते हुए उनकी तरफ से एक कैंडल मार्च निकाला जाएगा। तो आंदोलन को और तेज करने की हुंकार यहां पर भरी जा रही है। तो लगभग 80 दिन हो चुके हैं और किसान अभी भी बॉर्डर पर डटे हुए हैं और कृषि कानून का विरोध कर रहे हैं। हालांकि कई दौर की वार्ताएं हो चुकी हैं, लेकिन सारी वार्ताएं बेनतीजा रही। सरकार संशोधन करने को तैयार है, लेकिन किसान सिर्फ कृषि कानून को रद्द करवाना चाहते हैं। और किसानों ने कहा है कि जिन किसानों पर जो मुकदमे, जो फर्जी मुकदमे दर्ज किए गए हैं, उन सभी मुकदमों को वापस लिया जाए और जो हमारे किसान भाई लोग लापता हैं, गायब हैं, उनको ढूंढा जाए। तो अपने आंदोलन को तेज करते हुए आज किसान कैंडल मार्च निकालेंगे और सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए कृषि कानून का विरोध करेंगे।